हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे मानव भूगोल का विषय क्षेत्र, जो आपके B.A. 2nd year के सेकंड पेपर मानव भूगोल के अंतर्गत आता है। मानव भूगोल की परिभाषा और उसका अन्य सामाजिक विज्ञानों से संबंध हमने पिछली क्लासेस में पढ़ा था। मानव भूगोल का विषय क्षेत्र अगर हम कहें तो बहुत ही विस्तृत है, क्योंकि इसके अंतर्गत मानव द्वारा निर्मित सभी लक्षण को सम्मिलित कर लिया जाता है। अमेरिका के भूगोल वेत्ताओं फिंच और ट्रिवार्था ने मानव भूगोल की विषय वस्तु को मुख्यतः दो भागों में बांटा है। पहला भौतिक अथवा प्राकृतिक पर्यावरण, जो कि प्रकृति द्वारा निर्मित होता है, और दूसरा सांस्कृतिक वातावरण, जो मानव द्वारा निर्मित है। अगर हम सबसे पहले भौतिक और अथवा प्राकृतिक वातावरण की बात करें तो भौतिक और प्राकृतिक पर्यावरण जो है वो प्रकृति द्वारा निर्मित है और इसके अंतर्गत उच्चावच, जलवायु, प्राकृतिक वनस्पति, मृदा, खनिज एवं जल आदि आते हैं जो प्रकृति द्वारा ने निर्मित की है। दूसरा हमारा जो मानव भूगोल की विषय वस्तु का दूसरा जो भाग है वो है सांस्कृतिक पर्यावरण, जो नाम से ही प्र, प्र, स्पष्ट होता है कि मानव द्वारा निर्मित है। इसका उदाहरण है जनसंख्या, मानव अधिवास, कृषि, उद्योग और परिवहन। अगर हम आगे बात करें तो जो प्रसिद्ध भूगोलवेत्ता है जीन ब्रून्स, उन्होंने कहा है कि जिस प्रकार अर्थशास्त्र का संबंध कीमतों से है, भूगर्भ का भूगर्भ शास्त्र का संबंध शैलों से है, वनस्पति विज्ञान का संबंध पौधों से है, उसी प्रकार भूगोल का केंद्र बिंदु जो है उसमें स्थान और क्यों, कहाँ जैसे महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास किया जाता है। ब्रून्स ने मानव भूगोल को तीन वर्गों में बांटा है और इन तीन वर्गों को पुनः छह उप प्रकारों में विभक्त किया है। पहला हम देखें तो मृदा के उत्पादक व्यवसाय से संबंधित तथ्य, जिसमें हम इसके जो आ, दो दो प्रकार हैं वो हैं मकान और सड़कें। दूसरा जो जीन ब्रून्स ने वर्ग बताया है उस उसमें सम्मिलित हैं वनस्पति तथा जीव जगत।
उसमें हम सम्मिलित करते हैं कृषि और पशुपालन को। तीसरा वर्ग जो है, उसमें मृदा के विनाशकारी उपयोग से संबंधित तथ्य को सम्मिलित किया जाता है। उसमें आता है पौधों तथा पशुओं का विनाश तथा खनिजों का अवशोषण। इस तरह हम देखते हैं कि पिछले कुछ दशकों में मानव भूगोल के क्षेत्र में बहुत विस्तार हुआ है। यह प्रक्रिया अब भी जारी है और इसी के, इसके विस्तार के साथ ही नई समस्याओं तथा नई चुनौतियों का अध्ययन करने के लिए मानव भूगोल की कई नई शाखाएँ, शाखाओं का विकास हुआ है। अगर हम आगे अध्ययन कर देखते हैं कि मानव का मानव का विकास जैसे जैसे हुआ है, उसी प्रकार मानव भूगोल का भी विकास हुआ है। भूगोल की प्रमुख शाखा के रूप में मानव भूगोल मानवीय तत्वों का अध्ययन करते हैं। इसमें मुख्यतः मानव के पर्यावरण के साथ संबंधों को के अध्ययन पर विशेष बल दिया जाता है। अगर हम मानव भूगोल के विशेष क्षेत्र की बात करें तो इसका विशेष क्षेत्र बहुत ही विस्तृत है। इसके अंतर्गत मानव प्रजातियाँ विश्व के विभिन्न भागों में जनसंख्या का वितरण, घनत्व, विकास, वृद्धि, जनांग जनांकिकीय लक्षण, जन स्थानांतरण जिसे हम सरल भाषा में प्रवास कह सकते हैं, आदि के संबंधों का ज्ञान प्राप्त किया जाता है। इसके साथ ही मानव के द्वारा कौन से आर्थिक क्रियाकलाप किया जाते हैं जीविकोपार्जन के लिए, उन सभी आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन भी हम प्राथमिक व्यवसाय के रूप में, द्वितीयक व्यवसाय के रूप में, तृतीयक व्यवसाय के रूप में, चतुर्थक व्यवसाय के रूप में और पंचम क्रियाओं के रूप में हम करते हैं। मानव भूगोल में मानव द्वारा जो विशेष आकृति विशेष आकृति जिसे हम अधिवास कहते हैं, उसमें उसका अध्ययन भी किया जाता है, जिसमें ग्रामीण बस्तियों का हम अलग से अध्ययन करते हैं, जिसमें ग्रामीण बस्तियों के प्रकार, प्रतिमान आदि का अध्ययन, उनका स्थल, उनके प्रतिरूप आदि का हम अध्ययन करते हैं। नगरीय बस्तियों के स्थल, विकास, नग, नगरों में नगरों का कार्यात्मक वर्गीकरण आदि का अध्ययन भी हम इसके अंतर्गत करते हैं। इसी के साथ साथ हम मानव भूगोल में परिवहन और संचार व्यवस्था और व्यापार, इनकी, इन आर्थिक क्रियाओं का विकास, इनका क्षेत्रीय वितरण का भी अध्ययन हम इसमें करते हैं। मानव भूगोल को हम देखें तो मानव भूगोल हमें आज के अशांत, तनावग्रस्त एवं प्रतिस्पर्धात्मक विश्व में सामाजिक वास्तविकता से अवगत कराता है और यथासंभव आधुनिक विश्व में मानवीय समस्याओं को हल ढूँढने में हमारी मदद करता है। इस तरह हम देखते हैं कि मानव भूगोल जो है, वो हमें उत्कृष्ट जानकारी उपलब्ध करवाता है, जो मानव से संबंधित है और जो हमें अच्छे नागरिक बनाने में भी सहायता करता है। उपरोक्त अध्ययन से हम इस निर्णय पे पहुँचते हैं कि मानव भूगोल के अध्ययन क्षेत्र को हम पाँच मुख्य अंगों में बांट सकते हैं। पहला, किसी प्रदेश की जनसंख्या तथा उसकी क्षमता। दूसरा, उस प्रदेश के प्राकृतिक वातावरण द्वारा प्रदान किए गए संसाधन। तीसरा, उस जनसंख्या द्वारा प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग करने से बना हुआ सांस्कृतिक प्रतिरूप। चौथा, प्राकृतिक तथा सांस्कृतिक वातावरणों के पारस्परिक कार्यों के द्वारा वातावरण और मानव का समायोजन का स्वरूप। पांचवा, उपरोक्त वातावरण समायोजन कालिक अनुक्रमण। इस प्रकार हम मानव भूगोल के अध्ययन के प्रमुख पाँच अंगों को को भी मुख्य रूप से मानव भूगोल के अध्ययन में सम्मिलित करते हैं।